एक मित्र ने प्रश्न पूछा है कि बुद्ध ने 8 प्रकार के ध्यान बताए, वह क्या हैं और हम कैसे जान सकते हैं कि हम कहाँ पर खड़े हैं, हमारी अपनी ध्यान अवस्था क्या है। बुद्ध गावी उपमा सुत्त में हमें 4 ध्यानों के बारे में जिक्र करते हैं और 4 ध्यानों में मनुष्य किस तरह से प्राप्ति करता है और उसके लक्षण क्या हैं उसके बारे में हमें बताते हैं। बुद्ध एक पहाड़ी गाय की उपमा देते हैं, कहते हैं कि भिक्षुओं, जैसे कोई पहाड़ी गाय होती है और वह मूर्ख हो, अगर होशियार न हो, खेतों की जानकार न हो, उबड़-खाबड़ पहाड़ी रास्ते पर चलने में दक्ष न हो, पहाड़ी जगह में चरने में दक्ष न हो, और उसके मन में यह विचार आए कि मैं ऐसी दिशा में जाऊं जहां पहले कोई गाय न गई हो, वहां जाकर घास खाऊं जिसको पहले कभी किसी ने खाया न हो, वह पानी पीऊं ऐसी जगह का जिसको पहले पिया न गया हो, और वह अपने अगले पांव को अच्छी तरह से जमाए बिना, सुप्रतिष्ठित किए बिना पिछला पांव हटा ले। वह न तो ऐसी दिशा में जा सके जहां पहले न गई हो, न वह घास खा सके जिसे पहले न खाया गया हो, न वह पानी पी सके जिसे पहले पिया न गया हो। और जिस जगह पर खड़ी होकर उसके मन में यह विचार पैदा होता है कि मैं ऐसी दिशा में जाऊं जहां पहले कोई गाय न गई हो, वह घास खाऊं जिसको पहले कभी किसी ने खाया न हो, वह पानी पीऊं जिसे पहले कभी किसी ने पिया न हो, वह उस जगह पर फिर भी नहीं जा सकती, प्रतिष्ठित नहीं हो सकती। क्यों? क्योंकि भिक्षुओं ऐसी ही है वह पहाड़ी गाय जो मूर्ख है, जो होशियार नहीं है, खेतों की जानकार नहीं, जिसे उबड़-खाबड़ पहाड़ी रास्तों का पता नहीं, कैसे चलते हैं वह उस चलने में दक्ष नहीं, उबड़-खाबड़ पहाड़ी प्रदेशों में किस तरह से चरना है उसको पता नहीं। इसी प्रकार भिक्षुओं, कोई कोई भिक्षु मूर्ख होता है, होशियार नहीं होता, वह अपनी मर्यादा का जानकार नहीं होता, क्या करना है क्या नहीं करना है, किस अनुशासन में रहना है, क्या आचरण है, क्या संयम है, कितना खाना है, कितना सोना है, कितना बोलना है, वह अपनी मर्यादा का जानकार नहीं होता। वो काम भोगों से पृथक नहीं हो पाता, अकुशल कर्मों से पृथक नहीं हो पाता। सभी तर्क, सभी विचार विवेकोत्पन्न प्रीति सुख वाले प्रथम ध्यान को प्राप्त नहीं हो सकता। प्रथम ध्यान क्या है? बुद्ध प्रथम ध्यान की ही बात कर रहे हैं अभी तक, क्योंकि प्रथम ध्यान का अर्थ है जहां पर चित्त की एकाग्रता आ गई, आंतरिक प्रसन्नता आ गई, मन में वितर्क विचारों का उपशमन हो गया, विचार रहित होने लगा, तब वह प्रथम ध्यान में पहुंचता है। जब आचार विचार आया, संयम आया, अनुशासन आया, आचरण आया और उसके आश्रमों का क्षय होने लगा, तब वह प्रथम ध्यान से ऊपर उठता है। और जब उसके मन में यह होता है कि मैं वितर्क विचारों का उपशमन कर आंतरिक प्रसन्नता देने वाले चित्त की एकाग्रता रूप वितर्क रहित, विचार रहित समाधि से उत्पन्न प्रीति सुख को पाऊं, तब वह द्वितीय ध्यान को प्राप्त करता है। वितर्क विचारों का उपशमन हो जाता है, तब वह द्वितीय ध्यान में पहुंचता है। नहीं तो वो द्वितीय ध्यान को प्राप्त नहीं कर पाता। द्वितीय ध्यान में एकाग्रता आ जाती है, चित्त की एकाग्रता, आंतरिक प्रसन्नता आने लगती है, किसी के प्रति भी कोई विरोध नहीं, कोई द्वेष नहीं, इतनी खुशी अंदर उठने लगती है बेवजह। और वह बेवजह उठती हुई खुशी, उठती हुई प्रसन्नता जो भी संपर्क में आता है, जो भी जानकार है या नहीं जानकार भी है, सभी को प्रसन्न कर देने वाली खुशी है। सब खींचे हुए चले आते हैं, सबको शांति मिलती है, मन की शांति मिलती है उस व्यक्ति के नजदीक जाने से। वितर्क विचारों का उपशमन कर लेता है, फिर वो यह नहीं कहता जैसे हम वितर्क करते हैं, कोई व्यक्ति कहीं मिल गया, हमारा तुरंत ही हमारे मन में ख्याल होता है, आता है कि ये यहाँ क्या कर रहा होगा, या इतने बजे, इतने बजे यहाँ क्या कर रहा होगा, या आज नौकरी पर नहीं गया होगा, या ये पिक्चर देखने आया होगा, या ये कोई और सामान खरीदने आया होगा, या ये घूमने आया होगा, ये जो है यहाँ मटर गश्ती कर रहा होगा, अपने वक्त को बर्बाद कर रहा होगा, या ये यहाँ कुछ और पैसों के चक्कर में आया होगा।
इस तरह के जो वितर्क उठते हैं, इतनी बातें उठती हैं। आपने कभी सोचा, अपने मन को कभी जांचा, कभी परखा कि किस तरह से यह विचार उठाता है? बेवजह विचार, बिना किसी कारण से विचार, न कोई लेना न कोई देना। कोई व्यक्ति कहीं घूम रहा है, कोई व्यक्ति ने आपको कुछ विश कर दी, हलो कर दी, उतने में ही विचार उठेगा कि हलो क्यों की होगी आज इसने, पहले तो नहीं की थी, आज ये जरूर कुछ मांग रहा होगा, या आज ये जो है कहीं किसी परेशानी में होगा तो आज ये हमको सलाम कर रहा है। इस तरह की वितर्क उठते हैं। और ऐसा नहीं है कि बाहर वाले के प्रति ही उठते हैं, अपनों के प्रति भी उठते हैं। तो जब तक यह है तब तक तो दूसरा ध्यान हो ही नहीं सकता, पहला ही ध्यान नहीं हो सकता। चित्त की एकाग्रता आती है, वितर्क खत्म हो जाते हैं, आंतरिक प्रसन्नता उठती है, विचार रहित हो जाता है, तब समाधि का सुख मिलने लगता है, तब ध्यान लगता है, तब शांति मन में महसूस होने लगती है और ऐसे प्रीति सुख वाले द्वितीय ध्यान को प्राप्त करता है भिक्षु। और जब तक यह सब कुछ है तब तक वो द्वितीय ध्यान को प्राप्त नहीं कर सकता। और जब उसके मन में होता है कि काम भोगों से के प्रति विरक्ति आ गई, वो काम भोगों से पृथक हो गया, अकुशल कर्मों धर्मों से पृथक हो गया, सवितर्क आ गए, सविचार आ गए, विवेक उत्पन्न हो गए, प्रीति आने लगी, तब वह प्रथम ध्यान को प्राप्त करके विहार करता है। प्रथम ध्यान में ही काम भोगों से पृथक हो जाता है। इस बात को अभी जैसे इन मित्र ने प्रश्न पूछा है कि कैसे पता चलेगा कि हम कहाँ पर खड़े हैं ध्यान साधना में। पहले ध्यान में काम भोगों से पृथक हो जाता है। हमने इस पर पहले भी बात की है, श्रोतापन्न पर। श्रोतापन्न की स्थिति होती है जब काम भोगों से पृथक हो जाता है, अकुशल धर्मों से पृथक हो जाता है, सवितर्क उठने लगते हैं, सविचार उठ-, उठने लगते हैं, विवेक जागने लगता है कि किस काम को करने से परिणाम क्या होंगे, क्या करना अच्छा है, क्या करना अच्छा नहीं है, किससे समाज का फायदा होगा, किससे लोगों का फायदा होगा, किससे शांति मन में पैदा होगी, किससे प्रसन्नता पैदा होगी। यह सब कुछ ही प्रथम ध्यान में आने लगता है। प्रथम ध्यान का अर्थ है कि मैं अब काम भोगों से पृथक हो रहा हूँ, और काम भोगों में सब कुछ ही आ जाता है, सारी वासनाएं, यह कमा लूं, यह जोड़ लूं, यह पालूं, यह छीन लूं, ये सब काम भोग है, शरीर के सुख, शरीर को पाने की इच्छा, और भी जितनी कामनाएं हैं, सब काम कामनाओं से, सब काम भोगों से वह पृथक होने लगता है, अपने को खींच लेता है, स्वतः ही अलग होने लगता है। खींचने का भी सवाल नहीं है, जोर लगाने का भी सवाल नहीं है। तब वह अकुशल कर्मों से ऊपर उठने लगता है। अकुशल कर्म उसकी जिंदगी में नहीं रह जाते। वो किसी के प्रति ईर्ष्या नहीं करता, वो किसी का छीनता नहीं, वो किसी का चुराता नहीं, वो किसी के प्रति बुरा बोलता नहीं, वो किसी की चुगली निंदा करता नहीं। वह तो अपने में मस्त हो जाता है, अपने ध्यान में एकाग्र हो जाता है, अपने मन में एकाग्रता पा लेता है, विचारों में शून्यता आने लगती है। तो पहले ध्यान में ही वो वहां तक पहुंच जाता है और दूसरे ध्यान में और भी गहरे में पहुंचता है। तब भिक्षु की प्रगति होने लगती है। और जो भिक्षु प्रथम ध्यान को नहीं पा पाता, द्वितीय ध्यान तक तो पहुंचने की बात ही क्या है। वो बुद्ध कहते हैं कि भिक्षु वो ऐसा ही है जैसे पहाड़ी गौ, पहाड़ी गाय होती है, मूर्ख, जो होशियार नहीं, जो खेतों की जानकार नहीं, जिसे उबड़ खाबड़ पहाड़ी रास्तों पर चलने का पता नहीं, जो अपने पहले पांव को जमाए बगैर दूसरा पांव उठा लेती है। हम अपने जीवन में ऐसे ही करते हैं, सब आधा अधूरा, एक काम पूरा हुआ नहीं दूसरा काम, मल्टीटास्किंग, कई कामों को एक साथ, कोई भी काम पूरा होता नहीं। इसको बुद्ध कहते हैं जैसे कोई पहाड़ी गाय होती है, अगर वो पंडित है, होशियार है, खेतों की जानकार है, उबड़ खाबड़ पहाड़ी प्रदेशों में चलने में दक्ष है, चरने में दक्ष है, और उसके मन में यह हो कि मैं ऐसी जगह में जाऊं जहां पहले कोई न गया हो, ऐसी घास को खाऊं जहां जो घास कभी पहले किसी ने खाई न हो, ऐसा पानी पीऊं जो पहले किसी ने पिया न हो। बुद्ध हमें समझाने की कोशिश कर रहे हैं कि हम उस गाय की तरह होना चाहते हैं अगर जो निर्वाण पथ पर अगर हमें चलना है तो हम यही सोचते हैं कि मैं वहां जाऊं जहां बुद्ध रहते हैं, मैं वहां जाऊं जहां बुद्ध की पहुंच है, मैं वहां उस लोक के दर्शन करूं, मैं अपने अंतरतम में उस प्रकाश के दर्शन करूं। तो बुद्ध कहते हैं कि वह ऐसे ही गाय की तरह होता है जो दक्ष है, जो ऐसा सोचती है, लेकिन पंडित है, जानकार है। वह ऐसी दिशा में जाती है जहां पहले न गई हो, ऐसी घास खाती है जो पहले न खाई हो, ऐसा पानी पीती है जो पहले नहीं पिया गया।
तब वह ऐसा ही हो जाता है, ऐसी गाय की तरह ऐसा भिक्षु हो जाता है। तब वो काम भोगों से पृथक हो जाता है, अकुशल कर्मों से पृथक हो जाता है। सवितर्क जगता है उसके अंदर, विवेक जगता है उसके अंदर, प्रीति सुख वाले प्रथम ध्यान को प्राप्त करके वो विहार करता है, अभ्यास करता है और अभ्यास में वृद्धि करता है और अपने नियंत्रण में रहता है, उसे अपने अधिकार में रखता है। ऐसा नहीं है कि वो ध्यान में प्रगति पाकर फिर उसको खो दे, फिर वो कुछ भी करने लगे, मनमानी करने लगे, ऐसा नहीं है। इसको बुद्ध कहते हैं कि वह प्रथम ध्यान में जब होता है तो यह स्थितियां, यह परिस्थितियां पैदा हो जाती हैं। और जब द्वितीय ध्यान होता है तो वो वितर्क रहित हो जाता है, चित्त की एकाग्रता आ जाती है, आंतरिक प्रसन्नता आने लगती है। समाधि से उत्पन्न जो प्रीति सुख होते हैं वह उसको द्वितीय ध्यान में प्राप्त होते हैं। द्वितीय ध्यान में एकाग्रता चित्त में, द्वितीय ध्यान में आंतरिक प्रसन्नता स्वतः ही बिना वे बिना कारण के बेवजह और वितर्क रहित हो जाता है, विचार रहित हो जाता है। द्वितीय ध्यान में कोई हिंसा नहीं होती, किसी भी प्रकार की बाधा नहीं है उतरती, तब वो द्वितीय ध्यान को प्राप्त करता है। और तीसरे ध्यान में उसके अंदर से प्रीति, इस संसार में जो संसार से जो प्रीति है उसके प्रति वह उदासीन हो जाता है और उपेक्षावान हो जाता है। उपेक्षा को हमने पहले अच्छी तरह से समझा है। उपेक्षा का अर्थ है कि वह तटस्थ हो जाता है, उसकी किसी के लिए कोई अपेक्षा नहीं, किसी के लिए वह कुछ मन में कोई जजमेंट रखता नहीं, वह बिना जजमेंट का हो जाता है। किसी भी दृश्य को देखता है, किसी भी व्यक्ति को देखता है, उसके अंदर कोई भी जजमेंट नहीं है, प्रीति से उदासीन हो जाता है, स्मृति संप्रजन्य हो जाता है। स्मृति संप्रजन्य पर हमने कई वीडियो में पहले बात की है, जब हमने विपश्यना पर बात की है। स्मृति संप्रजन्य का अर्थ है कि वह अपने शरीर में उठ रही समस्त वेदनाओं को महसूस करते हुए चलता है, काया से सुख को स्पर्श करता है, काया से दुख को स्पर्श करता है, लेकिन सुख और दुख से ऊपर उठा होता है। सुख और दुख उसको सताते नहीं। वह उपेक्षावान है, स्मृतिवान है और सुखपूर्वक विहार करने वाला होता है। तब वह तृतीय ध्यान को प्राप्त करता है।
और जब उसके मन में होता है कि सुख और दुख का प्रहाण कर, वह सौमनस्य तथा दौर्मनस्य पहले ही अंतर्धान हुआ, दुख और असुख, अदुख और असुख, उपेक्षा, स्मृति, परिशुद्धि युक्त चतुर्थ ध्यान को प्राप्त करता है। चतुर्थ ध्यान में उसके अंदर से सुख और दुख चले जाते हैं। चौथे ध्यान में उसके अंदर से दौर्मनस्य चला जाता है, किसी के प्रति दुर्भावना चली जाती है, किसी के प्रति अच्छी भावना भी चली जाती है। वह उपेक्षावान हो जाता है, उसकी स्मृति जग जाती है। और चौबीसों घंटे बुद्ध कहते थे मन की निगरानी रखने वाला भिक्षु होता है। यह चतुर्थ ध्यान को प्राप्त करने में होता है और परिशुद्धि हो जाती है, पूरी तरह से शुद्ध हो जाता है उसका मन। यह चतुर्थ ध्यान को प्राप्त करता है, तब विहार करता है। चतुर्थ ध्यान में बिना किसी प्रकार की बाधा को उपस्थित किए हुए वो सुख को भोगता है। यह सुख आंतरिक है, इसका बाहर की दुनिया से कोई संबंध नहीं। वह निमित्त होकर सेवन करता है, वह निमित्त होकर सिर्फ अभ्यास करता है, अभ्यास में वृद्धि करता है और अपने नियंत्रण में अपने मन को रखता है, अपने अधिकार में अपने मन को रखता है। यह चार ध्यान हैं मूलतः बुद्ध ने जो बताए। इसके बाद के जो चार ध्यान हैं उसमें वो आकाशानंद चायतन को बिना किसी प्रकार की हानि पहुंचाए हुए सभी रूप संज्ञाओं का समतिक्रमण आकाशानंद चायतन को प्राप्त करके विहार करता है। उसके ध्यान में कभी भी वो सिर्फ निमित्त होकर विहार करता है, वह कभी भी ऐसा नहीं सोचता कि उसने सब कुछ पा लिया। आकाश अनंत है, वो सभी प्रकार से उपेक्षावान है, उसके अंदर किसी भी प्रकार की ऐसी भावना नहीं कि वो उसने क्या पा लिया है, क्या नहीं पाया है। वो सभी संज्ञाओं की ओर से उपेक्षा, उपेक्षावान हो जाता है। संज्ञाओं का अर्थ है कि जो भी उसके अंदर से विचार उठते हैं, जो भी उसने बाहर से ज्ञान इकट्ठा किया है, वो सभी संज्ञाएं उसकी उपेक्षा, उपेक्षित हो जाती है, वो उपेक्षा से भर जाता है।
वो सिर्फ निमित्त होकर सेवन करता है, अभ्यास करता है, वृद्धि करता है, अपने अधिकार में रखता है। आकाशानंचायतन का समतिक्रमण कर विज्ञान अनंत है, विज्ञानांचायतन को प्राप्त कर विहार करता है। आकाशानंचायतन में वह अपनी संज्ञाओं से उपेक्षित हो जाता है और विज्ञानांचायतन में वह फिर उसका भी समतिकरण कर विज्ञान अनंत है करके विहार करता है, बिना किसी प्रकार की हानि पहुंचाए, किसी भी प्रकार से अपने मन को उसमें आरोपित किए हुए निमित्त होकर रहता है, अभ्यास करता है, वृद्धि करता है, उसे अपने अधिकार में रखता है। पांचवां आकाशानंचायतन, छठा विज्ञानानंचायतन और सातवां अकिंचन्यायतन। अकिंचन्यायतन का अर्थ होता है किसी भी प्रकार की हानि पहुंचाए हुए कुछ नहीं है, वो नहीं है, कुछ नहीं है। यह अकिंचन्यायतन उसके अंदर बैठ जाता है कि कुछ नहीं है, सिर्फ निमित्त होकर सेवन करता है, अभ्यास करता है, वृद्धि करता है, अपने अधिकार में रखता है, नियंत्रण में रहता है। कुछ नहीं है, यह अकिंचन्यायतन है। कुछ नहीं है का अर्थ ही यही है कि यह जो कुछ भी दिख रहा है, यह दिख रहा है, यह है नहीं, इसकी कोई हकीकत नहीं, इसकी कोई असलियत नहीं, क्योंकि यह बदल रहा है। यह सब कुछ ही अनित्य है, कुछ भी नहीं है। दिखता है, लगता है कि कुछ है, ऐसे ही मृग मारीचिका की तरह दिखता है, है लेकिन है नहीं। इसी तरह से जैसे कुछ पा लेकर, पा लेने की आकांक्षा होती है तो लगता है कि सुख मिलेगा, लेकिन जब वो चीज़ पाली जाती है फिर लगता है कि सुख तो मिला ही नहीं, सुख था ही नहीं। वस्तुओं में सुख है नहीं, काम भोगों में सुख है नहीं, इस दुनिया में किसी भी पदार्थ में कोई सुख है नहीं। यह उसको अकिंचन्यायतन प्राप्ति जब होती है तब कुछ नहीं है का आभास होता है और गहरा आभास होता है। और फिर वह अकिंचन्यायतन का अतिक्रमण करता है आठवें ध्यान में, नैव संज्ञान्या, संज्ञाना संज्ञायतन, कि कोई भी संज्ञा, किसी भी प्रकार की संज्ञा को वह अतिक्रमण कर जाता है, किसी भी प्रकार की हानि पहुंचाए हुए।
विहार करता है। ध्यान के विषय में निमित्त होकर सेवन करता है, अभ्यास करता है, वृद्धि करता है, अब उसे अपने अधिकार में रखता है। इस प्रकार से यह आठ ध्यान है। संज्ञा वेदना का निरोध कर, किसी भी प्रकार की संज्ञा वेदना के वेदना का निरोध कर देता है। संज्ञा वेदना का अर्थ ही यही है कि मैं कोई जानकार हूं, मेरे अंदर कोई वेदनाएं उठ रही हैं, वो वेदनाओं से ऊपर उठ जाता है, वो संज्ञा से ऊपर उठ जाता है। इसको कहते हैं नैव संज्ञाना संज्ञायतन। वो उसका अतिक्रमण कर जाता है। किसी भी प्रकार की वेदना उसको सताती नहीं, उसको कोई दुख सताता नहीं, कोई सुख सताता नहीं, वो अदुख असुख से भी ऊपर उठ जाता है। किसी भी प्रकार की संज्ञा से, किसी भी प्रकार की जानकारी से, किसी भी प्रकार के बाहरी ज्ञान से वह ऊपर उठ जाता है। यानी अगर वह किसी वस्तु को देखता है तो उस वस्तु को सिर्फ देखता है, ऑब्जर्वर ऑब्जर्व्ड जिसको हम कहते हैं। वो फिर यह नहीं देखता कि हरा पत्ता है या पीला पत्ता है। हरे और पीले का आभास खत्म हो जाता है, पत्ते का आभास खत्म हो जाता है। पत्ता है और पत्ता नहीं है, पत्ता है कागज का है, पत्ता है या फूल है, यह सब संज्ञा, इन सब संज्ञाओं का वह अतिक्रमण कर जाता है। एक छोटे से बच्चे की तरह, एक दो महीने के बच्चे की तरह जो सिर्फ देखता है, उसे नहीं पता कि क्या पीला पत्ता है, क्या हरा पत्ता है, कौन सा वृक्ष पीपल का है, कौन सा वृक्ष गुड़हल का है, कौन सा वृक्ष जामुन का है, किसमें कौन सा फल लगता है, कहाँ से कौन सी खुशबू आ रही है, कहाँ को जा रही है, कहाँ से हवा उठ रही है, कहाँ से नहीं उठ रही, उसे कुछ भी संज्ञा को लगाने की आवश्यकता नहीं। बच्चा तो जानता नहीं क्योंकि उसकी, उसका भी मन का दायरा खुला नहीं, लेकिन जब कोई आठवें ध्यान में पहुंचता है, बुद्धत्व को उपलब्ध होता है, वह जानता सब कुछ है लेकिन पूरी तरह से स्थिर हो जाता है, अतिक्रमण कर जाता है। यह आठ ध्यान है जिसमें चार ध्यान की चर्चा बुद्ध ने की और बाकी चार आकाशानंचायतन, संज्ञानांचायतन, विज्ञानांचायतन और नैव संज्ञाना संज्ञान संज्ञायतन, यह चार ऐसी स्थितियां हैं कि वह फिर उस दिव्य स्रोत तक पहुंच जाता है, दिव्य स्रोत धातु से जुड़ जाता है, जिसको अमृत तत्व बुद्ध ने कहा, अमृत धातु कहा। फिर उसे वह दिव्य शब्द सुनाई पड़ता है। दिव्य शब्द का अर्थ होता है जो पूरी तरह से लयबद्ध हो गया इस अस्तित्व की ऊर्जा से, अस्तित्व की आवाज से, अस्तित्व के प्रकाश से। हम वासी उस देश के जहां बिन सूरज उजियारा, जिसको कबीर कहते हैं। फिर मन कहीं रहता नहीं कि उजियारा है, अंधेरा है, सूरज है, नहीं है, यह सब मन की बातें हैं। इसलिए बुद्ध आत्मा की बात नहीं करते, क्योंकि आत्मा को जानने वाला मन आत्मा को जान नहीं सकता। मन और बुद्धि से ऊपर उठकर जो पाया जाता है उसमें उसे मन से बताया नहीं जा सकता, क्योंकि मन समस्त वस्तुओं को, समस्त वेदनाओं को, समस्त आभासों को महसूस करके शब्दों में व्यक्त करता है। लेकिन जहां मन नहीं होता वहां जो है उसको व्यक्त नहीं किया जा सकता, इसलिए वह अव्यक्त ही रह जाता है। इसीलिए बुद्ध ने उसकी बात ही नहीं की, सिर्फ समझाने के लिए यह बात कही जाती है। इसलिए बार-बार यह प्रश्न उठता है कि आत्मा कह दिया, अनात्मा कह दिया, यह इसलिए, यह सिर्फ समझाने के लिए ज्ञानियों ने कहा है। इसको तो सिर्फ महसूस किया जा सकता है और महसूस करके बताया भी नहीं जा सकता, क्योंकि मन के जरिए यह बताई जाती है। और जब मन के जरिए यह बताया जाता है तो दूसरे व्यक्ति के समझ में आने वाली है नहीं, क्योंकि दूसरा व्यक्ति तो उसको महसूस करेगा तो तभी समझ में आएगी। और दूसरा व्यक्ति जब तब महसूस करेगा जब वह उस अवस्था में पहुंचेगा, क्योंकि उस अवस्था में महसूस किए बिना यह समझा नहीं जा सकता। इसलिए तुम आत्मा कहो कि है तब भी ठीक, तुम आत्मा नहीं है कहो तब भी ठीक, क्योंकि यह तो महसूस होने की बात है और मन से महसूस किया नहीं जा सकता, मन से ऊपर की बात है। इसलिए जब तक मन है तब तक यही है कि आत्मा है या नहीं, इस बारे में किसी भी प्रकार की बात करना ऐसे ही है जैसे पृथ्वी घूम रही है और बहुत ज़्यादा तेज गति से घूम रही है, लेकिन हम स्थिर हैं, यहाँ घर बनाते हैं, पूरा अपना कामकाज करते हैं, बाल बच्चे पैदा करते हैं, और हम तो कहते हैं कि पृथ्वी कहाँ कहाँ घूम रही है, और जबकि पृथ्वी इतनी तेज गति से घूम रही है जितनी तेज गति से हमारा पंखा भी शायद न घूमता हो, और हम उस तेज गति से घूम रही पृथ्वी में अपना घर बार और सब कुछ बनाते हैं, और कोई हमसे कहे कि पृथ्वी घूम रही है तो हम कहेंगे पृथ्वी कहाँ घूम रही है।
और पृथ्वी घूम रही है, इस बात को हम स्वीकार तब करते हैं जब तीन सौ पैंसठ दिन और तीन सौ छियासठ दिन में हमारा एक पूरे साल का चक्र हो जाता है। पृथ्वी घूम रही है, इस बात को हम तब स्वीकार करते हैं जब हम देखते हैं कि रात हो गई तो सूरज छिप गया, रात हो गई तो चंद्रमा निकल गया और सुबह हो गई तो सूरज निकल आया। जबकि सूरज कहीं छिपता नहीं, चंद्रमा कहीं छिपता नहीं। तब हम यह एहसास कर पाते हैं कि कोई चीज़ घूम रही है तो कोई ओट लग जाती है तो फिर यह हो जाता है, वो हो जाता है। लेकिन हमने कभी इसको महसूस किया नहीं, क्योंकि पृथ्वी को हमने कभी घूमते हुए देखा नहीं इस गति से। इसलिए हम कहते हैं कि पृथ्वी घूम रही है, यह भी सच है, और पृथ्वी नहीं घूम रही है, यह भी सच है। लेकिन हमारा कोई अपना अनुभव नहीं, हमने पृथ्वी पर खड़े होकर पृथ्वी को इतनी तेज गति से घूमते हुए नहीं देखा। इसी तरह से आत्मा की बात है। क्या आत्मा की बात करेंगे, क्योंकि वह मन के दायरे से ऊपर की बात है और मन के दायरे में ही पूरे संसार की बातें की जा सकती हैं। यह बात हम समझ नहीं पाते और व्यर्थ की बहस में फंस जाते हैं। ध्यान करेंगे, बुद्ध के मार्ग पर चलेंगे, बुद्ध के बताए हुए उपदेशों को अपने जीवन में उतारेंगे, तो तब कभी कोई ऐसी अवस्था आएगी जब हम यह कह सकते हैं, लेकिन तब कहने वाला नहीं बचेगा। सिर्फ महसूस किया जा सकता है, मन के दायरे में मन को समझाया जा सकता है। इसलिए बुद्ध मन की बात करते हैं। नमो बुद्धाय।